Arth Parkash देखने वाले तमाम भाई बहनों को डॉक्टर स्वास्थ्य शर्मा का नमस्कार। प्यारे भाई बहनों, आज हम बात करेंगे कोरोना से बचने के लिए पर्यावरण का ख्याल रखना कितना ज़रूरी है। जैसे आप सबको पता है कि कोरोना महामारी ने पूरे विश्व को अस्त व्यस्त कर दिया, उसकी अर्थव्यवस्था अस्त व्यस्त कर दी है, सभी लोगों का जीवन शैली बदल दी है। लेकिन क्योंकि हम कहते हैं कि वक्त चलता रहता है, वक्त के साथ खुशी और गम आते रहते हैं। और आज आज जैसे हमें पता है कि अब त्योहारों का फेस्टिवल सीजन शुरू हो रहा है और हिंदुस्तान के अंदर दिवाली दिवाली एक वो त्यौहार जो हिंदुस्तान में लगभग सभी धर्मों से जिसका संबंध है और सभी धर्म बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। बेसिक अगर हम दिवाली की बात करें, दिवाली वाले दिन भगवान श्री राम चौदह वर्ष का वनवास काट कर अयोध्या नगरी में आए थे और लोगों ने उस समय घी के दिए जलाए थे। लेकिन आज का, आज की जो स्थिति है, अब हम देखेंगे दिवाली दिवाली पर लाखों करोड़ों रुपए के पटाखे जलाए जाते हैं। पटा पटाखों पटाखों में हमने हमने देखा पटास होती है जिससे पर्यावरण दूषित होता है। और सरकारें भी आज आज की स्थिति में जैसे हम हम पता है कि कोरोना कोरोना से हम पर्यावरण का बहुत बड़ा संबंध है, क्योंकि अगर हम इस स्थिति के अंदर अगर हम पटाखे ज़्यादा जलाएंगे तो वायु प्रदूषण हो सकता है, उससे हमारी ज़िंदगी पर एक और बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ सकता है। और हम ये भी चाहते हैं कि हम अपने त्यौहार मनाएं, लेकिन उसी तरीके से मनाएं जिस जिस तरीके से भगवान राम जब आए थे घी के दिए जलाए थे, तो क्यों ना हम आज वो घी के दिए जलाकर उसी परंपरा को फिर हम जीवित रखें। और अब उसके, उसके बाद हम बात करें, अब सवाल पैदा होता है कि सरकारें इस बात को लेकर बहुत चिंतित हैं और दिल्ली ने पटाखों पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा दिया है और पंजाब हरियाणा भी इस विषय को लेकर काफ़ी चिंतित है और चंडीगढ़ में पटाखों के फैसलों को लेकर आज शाम तक फैसला आ जाएगा कि इस इसके बारे में कि पटाखों पर प्रतिबंध लगेगा कि नहीं। अब हम बात करते हैं, लेकिन अब हम देखेंगे कि हमें सरकारें कानून बनाती हैं, लेकिन ये तभी इम्प्लीमेंट होगा जब लोग जागरूक होंगे, जब लोगों की अंतरात्मा से हम ये आवाज़ उठाएंगे हमने पटाखे नहीं जलाने और पटाखों से जो लाखों रुपए का हमारा पैसा बर्बाद होता है वो किसी अच्छी जगह पर लगाया जाए। तो इस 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 और इसके साथ हम देखेंगे जैसे कोरोना और और एक तरफ जो मेन मुद्दे आजकल चल रहे हैं वो पराली का चल रहा है, पराली से वायु प्रदूषण बहुत हो रहा है। जैसे इसको लेकर भी सरकारें बहुत चिंतित है, सरकारों ने अपने अपने फैसले भी सुनाए हैं और किसान भी काफ़ी हद तक इसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। और उसी तरीके से दिवाली को जो हमारा भाईचारे का सौहार्दपूर्ण पूर्ण तरीके से हम सबको मनाना चाहिए। और अब हमें एक ये भी देखना है, त्यौहार भी मनाना है, अपनी सेहत का भी ख्याल रखना है, क्योंकि हमें हमारी ज़िंदगी भी उतनी ही ज़रूरी है जितना त्यौहार का सेलिब्रेशन। तो हमें कोई ऐसा रास्ता निकालने हम सब मिलकर जिससे त्यौहार भी मनाए जाएं और हमारी ज़िंदगी भी सुचारू रूप से चलती रहे। और कोरोना पर जो कोरोना महामारी है जिसके बीच में ये त्यौहार आ रहे हैं, उससे भी हमें लड़ने की एक प्रेरणा मिल सके। जैसे आपको पता है कि त्योहारों के बीच में अपने त्यौहार मनाए, लोग खरीदारी करते हैं, खरीदारी करते हुए भी जो हमारे अभी कोरोना गया नहीं है, सभी लोगों को ये बात जहन में रखनी चाहिए कि कोरोना अभी भी हमारे बीच में घूम रहा है।
अगर त्यौहार मनाने हैं तो हमें वो जो कोरोना के नियम है हमारे, जो सरकार, राज्य सरकार या केंद्र सरकार कहती है, मास्क पहने, सैनिटाइज़र करें और जो दूरी बना के रखें ताकि हम त्यौहार भी मना सकें और कोरोना कोरोना से भी हमारी लड़ाई है वो लड़ सकें। क्यों क्यों ना हम इस तरीके से त्यौहार मनाएं जो आने वाली पीढ़ी के लिए एक मिसाल बन जाएं। और जैसे आपको सबको पता है कि कोरोना के केस आ, आज की रिसेंटली न्यूज़ है कि पंजाब के अंदर कोरोना बढ़ रहे हैं, वो जो थम रहा था लेकिन वो कोरोना भी धीरे धीरे अपनी पकड़ फिर बना रहा है और हमने त्यौहार इस तरीके से मनाया कि कोरोना पर भी हम अपनी विजय हासिल कर सकें। आज ज़रूरत इस बात की है कि जनता को इस बारे में अवेयर होना चाहिए, क्योंकि अगर जनता अवेयर होगी तभी बात बनेगी। क्योंकि आ, हम, हम अक्सर देखते हैं दिवाली में कि कोई कई कई जगह पर क्या दुर्घटनाएं होती हैं, कई क्या दुर्घटनाएं होती हैं, कभी कभी बच्चों की आंखों की रोशनी भी चली जाती है पटाखों के कारण। बहुत ऐसे हमारे वाक्य होते हैं, कैजुअलिटी जो होते हैं हॉस्पिटलों की वो अवेयर रहती है। अगर हम इन सबको दूर करके एक सौहार्दपूर्ण तरीके से दिवाली मनाएं तो ये बहुत ही हमारी सेहत के लिए भी अच्छा है, पर्यावरण के लिए भी अच्छा है और जो कोविड रूपी राक्षस हमारे बीच में है उसको ख़त्म करने के लिए भी सहायक होगी। ये मेरी डॉक्टर स्वाति शर्मा की आज की रिपोर्ट।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।